और चलिए आगे बढ़ते हैं। दिल्ली पुलिस ने स्वाति मालीवाल का बयान दर्ज कर लिया है। ये बड़ी खबर आपको बता दें, तेरह मई को केजरीवाल के घर पर क्या हुआ था इसका पूरा घटनाक्रम स्वाति मालीवाल ने पुलिस को बता दिया है। स्वाति मालीवाल ने पुलिस को एक एक जानकारी दी है। सोर्स ये भी बता रहे हैं कि तेरह तारीख को जो पूरा घटनाक्रम था वो स्वाति मालीवाल ने विस्तार के साथ पुलिस को बताया है। उनके साथ बदसलूकी की गई थी, उनके साथ मारपीट की गई थी। पुलिस के सामने स्वाति मालीवाल अपने पुराने बयान से नहीं पलटी। स्वाति मालीवाल ने बदसलूकी की बात कबूली है, पुलिस से वही बात दोहराई है। स्वाति मालीवाल ने कहा कि सीएम हाउस में बदसलूकी की गई उनके साथ और अब उन्होंने अपना बयान पुलिस को रिकॉर्ड करा दिया है। स्वाति मालीवाल केस में पुलिस एफआईआर दर्ज करेगी, यानी कि मतलब सीधा सीधा साफ है कि अब जो जांच की आंच है वो सीएम हाउस तक पहुंच चुकी है। मेरे दो सहयोगी इस वक्त और अधिक अपडेट के साथ जुड़े हुए हैं, भास्कर मिश्रा, इसके अलावा वह पराशर मेरे साथ जुड़े हुए हैं। भास्कर, अब जब आंच सीएम हाउस तक पहुंच गई है, aam aadmi party की मुसीबतों की लिस्ट में एक और मुसीबत,
और ये सबसे बड़ी मुसीबत है। चार दिन से कोशिश हो रही थी कि इस मुसीबत को कम किया जाए, खत्म कर दिया जाए, लेकिन दिल्ली पुलिस के साढ़े चार घंटे की मेहनत के बाद ये सामने आया है सूत्रों के हिसाब से कि स्वाति मालीवाल ने शिकायत कर दी है और उस शिकायत में एक एक जानकारी दी है कि क्या हुआ था उनके साथ तेरह तारीख को सुबह नौ बज के दस मिनट से लेके और नौ बज के चौंतीस मिनट के बीच में जब उन्होंने 112 नंबर पे कॉल किया था। इसके साथ साथ ये भी क्लियर कर दूं कि सूत्रों के हिसाब से हमें ये जानकारी मिली है कि स्वाति मालीवाल ने कहीं से भी ये नहीं बोला है कि इस मामले में कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, यानी वो कार्रवाई करने के लिए शिकायत की है और इसका सीधा सीधा असर ये होना है कि जिसके नाम को लेकर उन्होंने शिकायत की है उन पे अब पुलिस की कार्रवाई होगी। पुलिस की कार्रवाई का मतलब ये है कि सीएम आवास तक अब दिल्ली पुलिस पहुंचेगी और इस बार उनके पास उस महिला सांसद की शिकायत है जिसमें वो कह रही है कि उनके साथ मारपीट हुई है, सीएम दफ्तर नहीं, सीएम घर पे मारपीट हुई है और कोई और नहीं, bibhav kumar ने मारपीट की है।
हम्म।
और ये बात aam aadmi party ने स्वीकार ली थी। संजय सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि bibhav kumar ने बदसलूकी की है उनके साथ में, पार्टी की ये लाइन तय हुई थी। और उसके बाद अगर स्वाति मालीवाल रिटर्न में ये शिकायत देती हैं कि उनके साथ क्या हुआ था, तो ये मान के चला जाए कि अब परेशानी aam aadmi party के लिए बढ़ गई है। जो 21 दिन के लिए अरविंद केजरीवाल चुनाव प्रचार करने के लिए आए थे, अब वो इस मुसीबत में घिरते हुए जा रहे हैं।
जी भास्कर, बिल्कुल। और मेरे साथ अभय भी जुड़े हुए हैं। अभय, सोर्सेस ये भी बता रहे हैं कि रिटर्न में स्वाति मालीवाल ने पुलिस को शिकायत कर दी है। जिस bibhav kumar को बचाने की पूरी कोशिश की जा रही थी, अब एफआईआर दर्ज होने के बाद किस तरह से मुश्किलें बढ़ेंगी?
देखिए, बिल्कुल मुश्किलें बढ़ेंगी क्योंकि हम आपको साफ तौर पे बता दें कि स्वाति मालीवाल से लिखित में दिल्ली पुलिस ने शिकायत ली है। 161 के बयान जो है वो इन्हें कहा जाता है कि पुलिस के सामने 13 मई को जो जो घटनाक्रम हुआ था सीएम आवास में, जिस तरीके से स्वाति मालीवाल ने एफआईआर के लिए एक तरह से अपनी शिकायत दे दी है, जिस दिन स्वाति मालीवाल ने पीसीआर कॉल की थी, सीएम आवास पहुंचने से लेकर जब तक वो बाहर आई हैं, अपनी गाड़ी को छोड़कर बाहर आई हैं और वहां से ऑटो करके निकली हैं, तो पूरा घटनाक्रम उन्होंने दिल्ली पुलिस के जो सीनियर ऑफिशियल्स थे, बहुत एक्सपीरियंस्ड ऑफिसर्स ने पहले उनसे बात की थी फोन पर कि वो उनका बयान दर्ज करना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं कि आखिरकार सीएम आवास में क्या हुआ था। तकरीबन साढ़े चार घंटे पुलिस ने उनसे पूछताछ की। स्वाति मालीवाल ने पूरा पॉइंट टू पॉइंट बताया कि जब वो सीएम आवास में पहुंची उनसे किस तरीके से विभव ने मारपीट की, कहां पर मारपीट की और किस तरीके से उसे रोका गया। अब देखना सबसे अहम यह है क्योंकि सीएम आवास के अंदर सीएम खुद मौजूद थे, तो अब दिल्ली पुलिस सबसे पहले इस केस में एफआईआर दर्ज करेगी।
हम्म
हालांकि पुलिस ने यह बात कही है कि हमें स्वाति मालीवाल ने शिकायत दे दी है, लेकिन उसमें आरोपी के तौर पर किस किस का नाम है फिलहाल शुरुआती तौर पर पुलिस इससे बच रही है, लेकिन इतना तय है कि विभव का नाम उसके अंदर है, किसी और का नाम है या नहीं है यह अभी कुछ समय बाद पता चल जाएगा।
जी हम्म
पुलिस हेडक्वार्टर में इस वक्त तमाम सीनियर ऑफिसर्स जो हैं वो ब्रीफ कर रहे हैं दिल्ली पुलिस कमिश्नर।
जी बिल्कुल, और सबसे ज्यादा भय हैरानी की बात यही है कि खुद सीएम हाउस में दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal मौजूद थे, इसके बावजूद एक सांसद से बदसलूकी हो जाती है। कुमार, अब किन धाराओं के तहत केस दर्ज किया जाएगा और क्या-क्या चीजें जांच के दायरे में आएंगी?
देखिए, मैं आपको बता दूं कि जो एफआईआर है वो पूरी तरीके से आधारित होगी स्वाति मालीवाल की शिकायत पर। उन्होंने शिकायत में किस तरह का कंटेंट दिया है, क्या शिकायत की है, किसके खिलाफ की है, शिकायत में उन्होंने किस किस का नाम लिखा है, उसके आधार पर ही एफआईआर में आरोपी बनाए जाएंगे। साथ ही साथ जो सेक्शन है आईपीसी के वो जोड़े जाएंगे। तो इंतजार बस कुछ ही देर का है, कुछ देर बाद जो है तस्वीर साफ हो जाएगी कि आखिर सेक्शन क्या है और एफआईआर में आरोपी क्या है। और रही बात एक्शन की, तो एक्शन जो है इसमें बड़ा हो सकता है। bibhav kumar की मुश्किलें लगभग बढ़ गई हैं क्योंकि अभी वो पंजाब में है, उसके बाद वो मुंबई में, आपको बता दूं इंडिया अलायंस की एक रैली होनी है, तो ऐसे में वो वहां पर भी जा सकते हैं। तो पुलिस हो सकता है कि प्रिकॉशन के तौर पर उन्हें डिटेन करने के लिए या हिरासत में लेने के लिए पंजाब चली जाए। तो अभी थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए, थोड़ा सा इंतजार के बाद पूरी तस्वीर साफ हो जाएगी, क्योंकि एफआईआर जब रजिस्टर्ड होगी तो एफआईआर रजिस्टर्ड होने के बाद पूरी तरीके से तस्वीर साफ हो जाएगी कि आईपीसी के सेक्शन कौन कौन से जोड़े गए हैं।
जी
फिलहाल इतना जरूर है कि स्वाति मालीवाल की तरफ से चार घंटे पैंतीस मिनट में जो है पूरा बयान दिया गया है। बयान काफी लंबा चौड़ा होगा, भावुक भी हुई होंगी, क्योंकि बताया जाता है कि जब वो एसएचओ सिविल लाइन के रूम में भी बैठी हुई थी तो वहां पर भी वो रो रही थी, रोते रोते ही उन्होंने फोन कॉल किया था।
जी
तो कहीं ना कहीं एक इमोशनल जो चीजें हैं वो भी उनके साथ जुड़ी हैं कि।
बिल्कुल कुमार सोनू, और देखिए हैरानी की बात यही है कि वही स्वाति मालीवाल, अगर देश में कहीं भी कोई घटना होती है तो वो मुखरता के साथ आवाज उठाती है, और जब उनके साथ उनकी ही पार्टी के उनके ही मुख्यमंत्री के घर पर ऐसी घटना हो जाती है तो कोई भी नेता कुछ भी बोलने से साफ तौर पर बचता हुआ नजर आया। आप तीनों का बहुत शुक्रिया तमाम अपडेट के लिए।